देश भर से लाखों लोग कृष्ण भक्ति में गुजरात अरब सागर के किनारे द्वारकाधीश के मंदिर में आते हैं। मगर क्या आप जानते हैं, आपकी ये यात्रा अधूरी रह जाती है अगर आप द्वारकाधीश मंदिर से मात्र दो किलोमीटर दूर स्थित माता रुक्मणी मंदिर के दर्शन नहीं करते हैं तब। द्वारका से बिल्कुल सटा हुआ ये जो जगह आप जो देख रहे हैं, मेरे पीछे जो मंदिर है जिस पे लाल रंग की जो भगवा पताका जो फहरा रही है, ये कुछ और नहीं, भगवान श्री कृष्ण और माता रुक्मणी की शादी इसी स्थान पर हुई थी। UNBOUND INDIA इसका खुलासा भी करेगा तथा इसके पीछे की कथा भी बताएगा। रुक्मणी देवी भगवान कृष्ण की सबसे प्रमुख पटरानी थी, जो कि मां लक्ष्मी का अवतार स्वरूप है। मंदिर के गर्भगृह में रुक्मणी का चतुर्भुजी विग्रह है। इस विग्रह में माता शंख, चक्र, गदा एवं पद्म धारण किए हुए हैं। राधा और रुक्मणी के अलावा कृष्ण की अन्य पत्नियां सत्यभामा एवं जाम्बवती भी हैं। एक ओर ब्रजभूमि में राधा का बोलबाला है, वहीं दूसरी ओर द्वारका में कृष्ण के साथ रुक्मणी को ही देखा जाता है। द्वारका के लोग प्यार से रुक्मणी को रुक्ष्मणी कहकर संबोधित करते हैं। सैंडस्टोन से बना ये मंदिर बारहवीं सदी का है।
हम अबोटी ब्राह्मण है। अबोटी ब्राह्मण का हक है कि यहाँ के छोटे मोटे जो मंदिर है उनकी ध्वजा चेंज हम करते हैं। रुक्मणी माता का मंदिर पाँच हज़ार दो सौ चौंतीस साल पुराना है। इस मंदिर में सीढ़ी नहीं है। सीढ़ी बिना हम अबोटी ब्राह्मण ऊपर जाके ध्वजा चेंज करते हैं।
रुक्मणी देवी विदर्भ की राजकुमारी थी। विदर्भ आज के महाराष्ट्र में नागपुर के आसपास का क्षेत्र है। यही कारण है कि रुक्मणी को वैदर्भी भी कहा जाता है। रुक्मणी विदर्भ राज भीष्मक की पुत्री थी। राजा भीष्मक ने अपनी पुत्री रुक्मणी का विवाह राजा शिशुपाल के साथ तय कर दिया था, मगर रुक्मणी को यह विवाह स्वीकार नहीं था। नारद मुनि की सहायता लेकर श्री कृष्ण को अपने खुद के विवाह मंडप से अपहरण की योजना बनाने को कहा। फिर क्या था, विवाह से पहले ही मंदिर जाते समय कृष्ण ने रुक्मणी का अपहरण कर लिया। तत्पश्चात चैत्र मास की एकादशी को पोरबंदर के निकट माधवपुर खेड़ नामक गांव में दोनों ने विवाह किया। फिर द्वारका पहुंचकर कृष्ण रुक्मणी ने एक बार फिर से विवाह रचाया। प्रत्येक वर्ष इसी दिन द्वारका से कृष्ण की बारात निकलती है तथा इसी रुक्मणी मंदिर में पहुंचती है।
माता का मर्जी के विरुद्ध रुक्मणी जी का विवाह शिशुपाल के साथ में तय हुआ था और वो शादी करने में रुक्मणी जी राजी नहीं थी। तब रुक्मणी जी ने कृष्ण जी को एक पत्र लिखी थी, जिन्हें दुनिया का पहला नंबर का रुक्मणी प्रार्थना पत्र कहवे।
जो ब्राह्मण को द्वारा कृष्ण जी को भेजी और वो पत्र पढ़ के भगवान विदर्भा देश में गए, अमरावती गांव, जहां से रुक्मणी जी को हरण करके कृष्ण जी ने द्वारिका में लाए। चैत्र शुक्ल एकादशी को दिन krishna rukmini जी का विवाह हुआ, लग्न दिया। भगवान कृष्ण जी ने मुख्य पटरानी बतावे आठ, आठों रानी में सबसे बड़ी रानी है रुक्मणी देवी।
रुक्मणी का मंदिर द्वारका में द्वारकाधीश के साथ क्यों नहीं है, इसकी भी बड़ी रोचक कथा है। विवाह के पश्चात कृष्ण रुक्मणी के साथ अपने रथ पर सवार होकर ऋषि दुर्वासा को ऋषि सत्कार करने का आग्रह और निमंत्रण देने जाते हैं।
फिर भी कृष्ण जी से दूर क्यों हुए? तो कृष्ण रुक्मणी देवी का विवाह के बाद गुरु ब्राह्मण ऋषि दुर्वासा जी को आश्रम पर भोजन के लिए न्योता देने गए। यहाँ से द्वारिका से पचास किलोमीटर दूर आता है दुर्वासा ऋषि जी को आश्रम। कृष्ण रुक्मणी जी गुरु ब्राह्मण को कहते हैं कि आप हमारे कुल के गुरु महाराज हो, आप मेरे साथ द्वारिका में भोजन के लिए चलेंगे। ऋषि दुर्वासा जी बोले कि हे द्वारिका नाथ, मैं आपके साथ द्वारिका चलूं कृष्ण, भोजन करूं, पर जिस रथ में आप पति पत्नी दोनों आए वो रथ के भीतर में अश्व घोड़े जुड़े, जिनके ऊपर में राजा लोग सवार करते हैं, और हम तपस्वी ऋषि है, आपको द्वारिका में ले जाना है, भोजन कराने को इच्छा हुई तो आप स्वयं कृष्ण रुक्मणी देवी रथ में जुड़ेंगे। भगवान ब्राह्मण प्रिय दुर्वासा जी का आज्ञा का पालन किया, रथ में से घोड़े को निकाले और स्वयं कृष्ण रुक्मणी जी दोनों रथ में जुड़े।
ऋषि दुर्वासा को लेकर दोनों रथ को खींचते हुए द्वारका ले जा रहे थे। रास्ते में रुक्मणी को जोरों की प्यास लगी। श्री कृष्ण ने अपने दाएं पैर के अंगूठे से धरती को दबाकर गंगा प्रकट की। तुरंत ही रुक्मणी ने गंगा जल से अपनी प्यास बुझाई। मगर ये सब देखकर ऋषि दुर्वासा क्रोधित हो गए और दोनों को अलग-अलग रहने का श्राप दे दिया। यही कारण है रुक्मणी का मंदिर द्वारकाधीश मंदिर की सीमा से दूर है।
रुक्मणी का प्राचीन मंदिर पूरा भारत देश में दो ही है, एक द्वारका में है और एक पंढरपुर महाराष्ट्र में है। बाकी कोई जगह पर रुक्मणी का प्राचीन मंदिर है नहीं।
मंदिर की बेजोड़ नक्काशी पर्यटकों को अतीत में ले जाती है और आस्था ऐसी कि रुक्मणी भक्त पूरी श्रद्धा से माता को मंदिर की बाहरी दीवार पर साड़ी लपेटकर अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं।
रुक्मणी ने बारह साल तक ये भूमि पे तप और भक्ति किया। बारह साल के बाद श्राप का समय पूरा हो जाने के बाद श्री कृष्ण भगवान और दुर्वासा ऋषि रुक्मणी को यहाँ लेने के लिए आए। फिर कृष्ण भगवान और रुक्मणी ने दोनों ने राजमहल में दुर्वासा का स्वागत किया और भोजन करवाया। भोजन के बाद दुर्वासा को विचार आया कि हमारा से गलती हो गई, ये दोनों को बारह साल अलग रखा, को उसकी याद में उसने माता रुक्मणी को वरदान दिया कि कली काल में जो कोई लोग आपका मंदिर में आके जल का दान करेगा उसका सेवन स्टेप पितरों का मोक्ष हो जाएगा। वही वजह से आज भी हजारों यात्री को ये जगह पे आके जल का दान करता है और उसका पितरों का मोक्ष हो जाने के बाद उसको शांति मिलता है। ऐसे भी कई वापिस लोग भी आते हैं।